तो भाई इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं जी चाइनीज प्लेटर, और ये हमने मंगवाया है जी wah ji wah से।
और भाई इसका हमने पे किया दो सौ इक्कीस रुपये।
कुछ पाँच से छः आइटम इसके अंदर हमें नजर आ रहे हैं, आपको दिखाते हैं कि इसके अंदर हमें क्या क्या मिला है। बाकी टेस्ट करेंगे और अपना एक्सपीरियंस जो है ना आप लोगों के साथ शेयर करेंगे।
बाकी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और दोस्तों के साथ शेयर कर देना।
तो भाई इसके अंदर जो है ना हमें साथ में एक तो ये फॉग मिला है, और ये मेरे ख्याल से मोमोज वाली चटनी है, कुछ अलग टाइप की लग रही है।
हम्म
खैर हम इसको ओपन करके आपको दिखाते हैं जी। अब काफ़ी सारी टेपें लगा दी है और इसको ओपन करते हैं, खुल जा सिम सिम। और देखे जी इसके अंदर हमें क्या क्या मिला है। पैकिंग तो अच्छी लग रही है, साफ़ सुथरी है। ये आया है जी इसके अंदर हमारा सारा सामान, देख लो जी आप, काफ़ी अच्छा लग रहा है।
लग तो सही रहा है भाई।
सबसे पहले तो हमें मिले जी इसके अंदर नूडल्स, और काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, वेजेस वगैरह, पत्ता गोभी है, शिमला मिर्च है, गाजर है, काफ़ी सही नज़र आ रही है।
और वेजेस वगैरह खुली डली हुई है। हम्म
लुक भी जो है ना काफ़ी सही लग रही है, है ना।
बढ़िया लग रही है।
साथ में इधर आ जाओ जी, ये आया है जी हमारे स्प्रिंग रोल, ये सही लग रहे हैं यार, लेकिन थोड़ा सा ना मुरझा सा गया है।
दो पीस है जी स्प्रिंग रोल। वो तो पैकिंग में टेक अवे में मुरझा ही जाता है।
हाँ बाकी इसके अंदर भाई वो नूडल्स ही हैं, और भाई काफ़ी सही लग रहा है यार, है ना।
बढ़िया है भाई, मतलब ये सिंगल पीस है, उसको हाफ कट करके दो पीस बना दिए हैं, फिर भी सही है।
हाँ लेकिन चलो अच्छी बात है, कम से कम एक एक पीस तो मिला है, है ना।
हम्म
इसमें आया है जी हमारे पास ये honey chilli potato, जो भाई थोड़े से ना चिपक गए हैं, ये इन्होंने पूरी जो है ना उसकी शेप ही ले ली है।
honey chilli potato, हाँ कॉर्नफ्लावर वगैरह से चिपक चुके हैं।
हाँ काफ़ी अच्छे लेवल में चिपक गए यार। ये मेरे को एक थोड़ा सा वो हो रहा है पंकज,
हाँ मोमोज उसमें आठ पीस लिखे हुए थे डिस्क्रिप्शन में।
आठ पीस इसके अंदर आते तो नहीं पहली बात, लेकिन हाँ डिस्क्रिप्शन गलत है।
हाँ या तो वो डिस्क्रिप्शन गलत है, और ये अफ़गानी मोमोज लग रहे हैं मेरे को।
दो अफगानी मोमोज हैं, दो दिए हैं। एक्चुअल साइज जो है ना मैं आपको सही बताऊं बहुत बढ़िया लग रहा है,
मोमोज का साइज़ तो कमाल का भाई,
काम कमाल का लग रहा है। और ना इसके अंदर वेजेस देखो यार, काफ़ी अच्छी है भाई, पत्ता गोभी बहुत कुछ लग रहा है।
बढ़िया है, पनीर वगैरह सब कुछ डला हुआ है।
दो पीस हैं, अफगानी मोमोज हैं,
और साथ में जी हमारे पास ग्रेवी मंचूरियन।
ग्रेवी मंचूरियन, ये भी काफ़ी सही लग रहा है। इसमें सिर्फ दो पीस ही आए हैं।
हम्म
पे हमने किया है इसका दो सौ इक्कीस रुपये। क्या लगता है यार आपको ये वर्थ है कि नहीं है? बाकी टेस्ट करके आपको बताते हैं। सबसे पहले जी हम ट्राई कर रहे हैं जी ये इनके नूडल्स, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, लुक तो सही लग रही है, वेजेस वगैरह भी सही नज़र आ रही है। अब टेस्ट करते हैं, करें।
और मोटा नूडल यूज़ कर रखा है। हम्म
बहुत बढ़िया है यार, क्या स्वाद आया ना, बहुत टाइम बाद इतने बढ़िया नूडल्स खा रहा हूँ। सही बता रहा हूँ पंकज, दिल खुश हो गया।
बिल्कुल एग्जैक्ट वैसा फ्लेवर लग रहा है मेरे को जैसे हम स्ट्रीट फूड वगैरह में नूडल्स एक्सपेक्ट करते हैं।
बहुत ही अच्छा फ्लेवर है, और हल्का हल्का सा ना पता नहीं किस बात का हल्का सा स्मोकी फ्लेवर है, या वो प्याज बहुत ज़्यादा जो है ना उन्होंने,
हम्म वो उसमें पैन में जैसे आग आ जाती है ना, उससे थोड़ा सा फ्लेवर आ गए हैं।
हाँ उसकी वजह से काफ़ी अच्छा फ्लेवर आ गया। ये तो यार छोड़ने का मन ही नहीं कर रहा भाई, बहुत बढ़िया।
मेरे को तो बहुत टेस्टी लगे भाई ये।
अब ट्राई करते हैं जी मंचूरियन। अब इसके अंदर दो पीस निकले हैं जी, टेस्ट करके बताते हैं आपको। भाई साहब क्या सॉफ्ट है, मक्खन की तरह घुल गया यार, बहुत बढ़िया, बहुत मतलब नूडल्स के बाद ना इसका फ्लेवर मुझे उम्मीद नहीं थी कि इतना बढ़िया होगा।
और मज़ेदार फ्लेवर है, कमाल के, चटपटा तीखा मज़ेदार। हम्म और भाई साहब कमाल का फ्लेवर आ रहे हैं।
बॉल्स यार इतनी ज़्यादा सॉफ्ट है ना भाई, मक्खन की तरह मेल्ट हो गई।
और जो ग्रेवी रेडी करी है भाई साहब, बड़ी कमाल की फ्लेवर वाली है।
और भाई अब ट्राई करते हैं जी ये अफगानी मोमोज।
भाई मोमोज है तो स्वाद, मगर ना मेरे को नूडल और मंचूरियन ज़्यादा स्वाद लगी है।
ये थोड़े से ना मसालेदार हैं तो मज़ा आ रहा है खाने में।
हम्म
ये अब इतने तीखे मसाले
स्पाइसी खाने के बाद वो लाइट और ज़्यादा लग रहा है।
और ज़्यादा लाइट लग रहा है। हनी चिली पटैटो जी ये ट्राई करते हैं। इसने तो ना डब्बी की वो जो खांचा होता है ना उसी की शेप ले ली है।
हम्म
करे टेस्ट।
हाँ,
हम्म मेरे को भी इतना बढ़िया नहीं लगा यार, इससे सही तो मोमोज थे।
एवरेज। <laughs>
और ना ये बहुत ड्राई हो चुका है, गले से गटक ही नहीं रहा अंदर की ओर।
और नाम डिस्क्रिप्शन में हनी चिल्ली पोटैटो था, ये है नॉर्मल चिल्ली पोटैटो और उसके भी फ्लेवर कोई खास नहीं है।
हनी का तो पता ही नहीं चल रहा बिल्कुल भी।
हम्म
वाकई में ये मज़ेदार नहीं लगा यार। अब तक तीन चीज़ें जो खाई ना अच्छी थी।
वो तीनों चीज़ें अच्छी थी। अब ये ट्राई करते हैं लास्ट स्प्रिंग रोल।
पानी पानी पी लेते हैं पहले।
हम्म
ट्राई करते हैं जी अब ये स्प्रिंग रोल। ये उम्मीद करता हूँ कि थोड़े से बढ़िया हो। करे टेस्ट।
चल, टेस्ट तो बढ़िया है, मगर जो असली फ्राई होकर ताज़ा जो फ्लेवर आते हैं वैसा फ्लेवर नहीं रहा इसका।
इसका ना ऊपर की लेयर का क्रंच बिल्कुल ख़त्म हो गया।
हम्म बिल्कुल।
वो मॉइस्चर आने की वजह से ना गर्मा गर्म को वो पैक कर देते हैं तो वो पानी छोड़ देता है, उसकी वजह से ना ये बहुत सॉफ्ट हो गया है। अंदर जो नूडल्स हैं उसका फ्लेवर बिल्कुल सेम आ रहा है जो यहाँ पर नूडल्स हैं। टेस्ट अच्छा है, लेकिन मैं एक बात कहूँगा पंकज, ओवरऑल दो सौ इक्कीस के हिसाब से ना वैल्यू फॉर मनी लग रहा है।
क्या मेरे को बढ़िया लगा है, सही बता रहा हूँ।
बाकी आप लोग हमें कमेंट करके बताना कि आपको क्या लगता है wah ji wah से क्या आप ये दो सौ इक्कीस रुपये में मंगवाओगे या नहीं मंगवाओगे।